हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल health7 में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है कि newborn baby में जॉन्डिस, जो हमारे छोटे बच्चे जब जन्म लेते हैं उस समय जब जो बच्चों को पीलिया हो जाता है, जो कि बहुत ही ख़तरनाक होता है, उसका जो अंत होता है वो बहुत ही ख़तरनाक होता है। कुछ पेरेंट्स जो नहीं समझ पाते हैं वो अपने बच्चे को खो देते हैं। फ्रेंड्स, अक्सर 99% बच्चों में देखा जाता है कि newborn जो बेबी होते हैं उनको जॉन्डिस हो ही जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, किस वजह से होता है, उसके पीछे की लापरवाही क्या होती है, तो फ्रेंड्स आज हम इसके बारे में जानेंगे और उसे फिर हम कैसे दूर कर सकते हैं इसके बारे में भी हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप लोग health7 पे फर्स्ट टाइम है तो उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारा जो newborn baby होता है, जन्म के समय वो बच्चा बिल्कुल ठीक रहता है, पेट में पानी के बीच से आया रहता है, बिल्कुल फूला फूला सा बच्चा रहता है, क्योंकि उसके जो बॉडी है वो पानी को अपने अंदर ऑब्जर्व की रहती है। फिर वो धीरे धीरे पानी सूखता है और बच्चा हमारा दुबला हो जाता है। लेकिन हम उसके बाद हमें लगता है कि बच्चा सही हो गया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो बच्चा नमी में में से आया है, फिर उसे हम किसी रूम में रख रहे हैं प्रॉपर, उसे धूप नहीं लग रहा है, हवा नहीं लग रहा है, बयार नहीं लग रहा है, तो ऐसे बच्चे को हम देखते हैं कि फिर वो बच्चे बीमारी के शिकार हो जाते हैं। फिर वो बच्चे धीरे धीरे उन्हें पीलिया हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो बच्चे पानी में से आए हैं, फिर अंदर ही अंदर वो बच्चे सूख भी रहे होते हैं, लेकिन कोई बाहर ही उनको हवा बयार धूप नहीं मिल रहा होता। तो ऐसे बच्चों को हमें क्या करना है, जो भी हमारे newborn baby जब वो पैदा हो रहे हैं तो सबसे पहले ऐसे बच्चे को हमें सुबह के जो मॉर्निंग का जो धूप होता है, जो रेड रेड जो लाल लाल ललिमा होती है, उस धूप में बच्चे की प्रॉपर वे में मालिश करनी है, पूरे कपड़े निकाल के। अगर हम उस धूप में बच्चे की मालिश लगातार पंद्रह दिन तक कर दें, सिर्फ मैं newborn baby की बात कर रही हूँ, पंद्रह दिन तक कर दें, तो हम देखेंगे कि हमारे बच्चे की जो जॉन्डिस की समस्या है वो तो पहली बात होगी ही नहीं। मतलब जिस बच्चे की मालिश प्रॉपर वे में होती है लालिमा में, उसको ये जॉन्डिस नहीं होता है। और अगर जॉन्डिस बच्चे को हो भी जाए, उस केस में हमें क्या करना है, उस केस में फिर हमें क्या करना है कि बच्चे को सबसे पहले आप किसी डॉक्टर को दिखाइए। डॉक्टर आपको एक सजेशन देंगे कि आप बच्चे को शीशे के जार में रखिए, ये सारी चीज़ें तो ठीक है, आप उसको रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ डॉक्टर का फ़ीस बहुत महंगा है या आप उसको आ, नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि सबकी कंडीशन अलग अलग होती है, उस केस में आपको क्या करना है कि रेगुलर बेस पे आप अपने बच्चे को जितना हो सके सुबह की धूप, जो सुबह सुबह की होती है, दोपहर की धूप नहीं दिखानी है। सुबह सुबह की जो धूप होती है, पहले आप पाँच मिनट खाली मालिश कर रहे थे तो आप आधे आधे घंटे लेके बैठिए, बच्चे को जितना धूप मिलेगा उससे आप देखेंगे कि बच्चे के शरीर की जो जॉन्डिस होगा, जो बच्चे के शरीर के अंदर पीलिया होगा वो निकल जाएगा। इसके साथ साथ जो उसकी मदर है उसको जितना हो सके गन्ने का जूस पिलाइए, दही खिलाइए, ये सारी चीज़ें मदर जितना अपने अंदर लेंगे और फिर उनसे आ, जो उनका दूध बनेगा, मिल्क प्रोडक्शन जो होगा वो अगर बच्चे को मिलेगा, फिर बच्चे के अंदर से भी पीलिया हटती रहेगी। लेकिन बच्चे को धूप में रखना आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो अगर आप ऐसा करते हैं, नवजात शिशु को सबसे पहले जब बच्चा हो रहा है तो उसको प्रॉपर धूप दिखाइए, तो उससे जॉन्डिस नहीं होगा। और अगर जॉन्डिस हो जा रहा है, आप डॉक्टर एफर्ट कर पा रहे हैं तो आप डॉक्टर के यहाँ जाइए। अगर आपको लग रहा है नहीं कर पा रहे हैं तो आप आधे घंटे कम से कम बच्चे को धूप दिखाइए।
और माँ को ऐसी चीज़ें खाने के लिए बोलिए जो पीलिया से मुक्त कर दे। तो माँ ऐसी चीज़ों का सेवन करेंगी, फिर माँ का जो दूध बनेगा, मिल्क सप्लाई होगा, वो बच्चे तक जाएगा, फिर बच्चे को भी पीलिया से मुक्ति मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.